Hello Guys, आज पढ़ते हैं स्टैंडर्ड 8 GSEB की संस्कृत की सेमेस्टर 2 की लेसन नंबर 8 मनुष्य सिंहो मैत्री, Friendship between a Man and a Lion. यहाँ पे बहुत ही अद्भुत स्टोरी बताई हुई है जहाँ पे मैन और लायन की दोस्ती दिखाई गई है। सौराष्ट्र प्रदेशः सत्ताधार ग्रामस्य समीपे मोतीमणिपर नामः ग्रामः वर्तते। कति वर्ष पूर्वे तस्मिन् ग्रामे मात्रवाल नामः एकः कृषिवलः आसीत्। नद्याः तटे कृषिवाटिका आसीत्। मात्रवाल प्रतिदिनं वाटिकायाः वृक्षतले स्थित्वा नद्याः जलम् अपश्यतः। There is a village Motimanna, Motiman Monpari near the Satadhar village in the Saurashtra, and many years ago, a farmer named Matrawala lived in this village. Matrawala's farm was near the river bank. Matrawala would sit in the farm under the tree and watch the river water every day. एक गांव की स्टोरी होगी। मोटी मन मोटी मन मोनपरी करके एक विलेज है सौराष्ट्र में, सत्ताधार विलेज के पास। एक फार्मर है जो मात्रावाल, उनका नाम मात्रावाल था और वो बहुत सालों से नदी किनारे रहते थे। उनका फार्म नदी किनारे था, घर भी था। तो ऐसे खटिया लगा के जैसे पिक्चर्स में दिख रहा है ना, वो एवरी डे ट्री के नीचे बैठकर जो बहता पानी है वो देखते रहते थे। एकदा सः पश्यतः सिंह स्वभार्यया सह नद्या जलपानम् आगच्छत। नद्या जले स्थितः मकरः सिंहभार्यायाः वधं करोत्। सिंह तस्या रक्षणां प्रयत्नम् अकरोत्, किन्तु निष्फलः भवत्। दुःखितः सिंहः नद्याः तटे अतिष्ठत् चतुर्णां दिनानाम् अनन्तरं यदा मकरः नद्याः तटसमीपः आगच्छत् तदा सिंहः शीघ्रतया आक्रमणम् अकरोत्। तयोः मध्ये घोरयुद्धम् अभवत्। सिंहः मकरस्य वधम् अकरोत्, किन्तु सः स्वयमपि क्षतिग्रस्तः भूत्वा तत्रैव अपतत्। Once he saw a lion coming with his wife to drink the river water, and the crocodile living in the river killed the lioness. The lion tried to save her but was unsuccessful. The said lion stayed on the riverbank. 4 days later, when the crocodile come near the riverbank, the lion attacked it quickly. There was a fierce battle between two. Finally, the lion killed the crocodile, but he himself was wounded and fell down there itself. लगभग एक दिन की बात होगी, मात्रवाल ने देखा कि जो लायन होएगा वो अपनी बीवी के साथ, लायनेस के साथ नदी का पानी पीने आया था और क्रोकोडाइल ने मौका ही पाते लायन ने इस पर अटैक कर दिया और उसे मार डाला। लायन ने उसको बचाने के लिए बहुत ट्राई किया लेकिन अनसक्सेसफुल रहा। वो दुख दुखी होके वही बैठा रहा। जब 4 दिन के बाद क्रोकोडाइल ऊपर आया, पानी पानी के बाहर आया, तो लायन ने उसके ऊपर बहुत you know खतरनाक वे से शिकार करने के लिए उनके ऊपर हमला बोल दिया, धावा बोल दिया और दोनों के बीच में घमासान युद्ध हुआ। लायन ने फिर क्रोकोडाइल को मार गिराया, लेकिन वो भी इतना जख्मी था कि वो फिर नीचे गिर गया और मात्रावाल उसकी रक्षा करने के लिए वहाँ पहुँच जाते हैं, जो आपको पिक्चर में देखने को मिल रहा है।
मात्रावालः दूरतः एतत् अपश्यत्। सः क्षतिग्रस्तस्य सिंहस्य सहायतार्थं तत्र अगच्छत्। औषधानि आनीय सः सिंहस्य शुश्रूषाम् अकरोत्। कति दिनानन्तरं सिंहः स्वस्थः अभवत् तथा स च तस्य मित्रम् अभवत्। तदनन्तरं स एवं सिंहः प्रतिदिनं मात्रावालं गृहे तस्य समीपं न्यवसत्। सः मात्रावाला सह सर्वत्र भ्रमणम् अकरोत्, तस्य गृहं क्षेत्रं च अरक्षत। मनुष्यसिंहयोः एषा अद्वितीया मैत्री कति वर्षपर्यन्तः प्राचलत्। मात्रावालं निधनकाले दुःखितः सिंहः श्मशानयात्रायाम् अपि अगच्छत्। श्मशानतः एवं सः वनम् अगच्छत्। तदनन्तरं कोऽपि जनं तं सिंहं न अपश्यत्। अद्यापि जनाः एतस्य सत्यप्रसङ्गस्य विस्मरणं कर्तुं न शक्नोमि। Matrawal was looking at all this from far away. He come there to help the lion, wounded lion, and he brought medicines and treated the lion. After a few days, the lion became all right and became his friends due to the treatment. Then the lion started living near Matrawala in his house. He would go everywhere with the Matrawal and guarded Matrawal's home and field. This unique friendship between the man and woman went on for the quite few years. At the time of a Matrawal's death, the sadness lion joined the funeral procession also. He went away into the forest from the cemetery itself. Thereafter, no man saw the lion again. Even today, the people are not able to forget this true story. Matrawal जब ये दूर से देख रहा था तो उसने फटाफट से वो वुंडेड लायन की मदद करने के लिए दौड़ पड़ा। सारी मेडिसिन लेके उसको ट्रीट किया। थोड़े ही दिनों में लायन ठीक हो जाता है और फिर ट्रीटमेंट करने की वजह से लायन उसका दोस्त बन जाता है। लायन फिर मात्रावाल के घर में रहना शुरू कर देता है। जहाँ पे भी मात्रावाल जाता है वो चला जाता है और धीरे धीरे करके उसके घर, उसके फील्ड की रक्षा करने लगता है। दोनों के बीच की जो ये फ्रेंडशिप है कई सालों तक चली, तब तक मात्रवाल की डेथ नहीं हो जाती है तब तक। जब मात्रवाल की डेथ हो जाती है तो लोग कहते हैं कि जो सैडन लायन होता है वो उसका जो फ्यूनरल प्रोसेशन होता है, जो मरने की सारी क्रिया होती है, उसमें भी ज्वाइन हुआ था, लेकिन फिर उसके बाद वो कहीं फॉरेस्ट में चला गया जो आज तक वो कभी दिखाई नहीं है। इवन आज भी लोग इस सच्ची घटना को भूले ही नहीं है। होपफुली आपको समझ में आ गया। Thank you so much.
अभी तक आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब आइकन को क्लिक करके सब्सक्राइब कर दीजिए। कमेंट में ज़रूर बताइए वीडियो आपको कैसी लगी और लाइक करना मत भूलिएगा। Thank you so much.